हाई गाईज, तो आज विडियो में हम बात करने वाले हैं 1 लाइक रुपीस के वीडियो एडिटिंग एन गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में इस वीडियो से आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि अगर आप एक 1 lakh रुपीस का video editing and gaming PC build करने की सोच रहे हो तो कौन-कौन से components हैं जिनको आपको choose करना चाहिए और यह जो PC है यह आपका full Intel based PC होने वाला है तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में तो चलो इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सुरुवात करते हैं अपने पहले component से जो है CPU तो CPU के लिए हमने चूज किया है Intel का i5-13400 जो आपका 10 cores and 16 threads का processor है जिसमें से 6 आपके performance वाले course हैं और चार आपके efficiency वाले course है 2.5 GHz की base clock frequency के साथ आता है अगर हम इसकी turbo clock frequency की बात करें तो वो आपको up to 4.6 GHz तक ही मिल जाती है इसमें आपको 20 MB की cache memory मिल जाती है और अगर हम इस CPU की power consumption की बात करें तो इस CPU की maximum power consumption आपको 154 Watt की मिलती है इस CPU में आपको Intel के UHD integrated graphics मिल जाते हैं लेकिन अब आप बोलोगे की 13400F में क्या बुराई है उसको भी तो ले सकते हैं लेकिन 13400 को लेने का एक reason है उसके बारे में बात करेंगे अभी थोड़ी देर में और अगर हम इस CPU की price की बात करें तो Intel का i5-13400 अभी के time पे आपको 23,000 रुपीज के आसपास का मिल जाएगा और अपनी price के इसाब से काफी बढ़िया processor है और time to time price तो कम होती रही तो अगर आप थोड़े time बात बनाते हो तो क्या पता इससे भी सस्ता मिल जाए और अगर हम CPU cooler की बात करें तो लगाने को तो आप अपना stock cooler ही लगा सकते हो लेकिन productivity जैसे काम में आपके CPU में थोड़ा से load आता है और Intel के CPU अभी थोड़ा से ज़्यादा heat भी करते हैं तो इसलिए एक aftermarket cooler लगाना ज़्यादा बढ़िया है और जो cooler हमने इस build के लिए चूज किया है वो है Deepcool की और से उनका Gamax AG300 जो आपका एक air cooler है 90mm के fan के साथ आता है तीन इसमें आपको heat pipes मिल जाती है और अगर हम इस cooler की price की बात करें तो Deepcool का Gamax AG300 आपको अभी के टाइम पे अराम से 1300 रुपीज के आसपास का मिल जाएगा और अमारे i5 के लिए sufficient है बात करें motherboard के बारे में तो motherboard के लिए हमने choose किया है Asus का Prime B660 Plus D4 जो आपका B660 chipset वाला motherboard है जो आता है LGA 1700 socket के साथ और यह जो motherboard है यह आपका DDR4 RAM वाला motherboard है जिसमें आपको 4 dim slot मिल जाते हैं VRM heat sinks आपको इस motherboard मिल जाती है PCI Gen4 को support करता है और और भी काफी सारे features आपको इस motherboard के साथ देखने को मिल जाते हैं और अगर हम इसकी price की बात करें तो Asus Prime B660 Plus D4 आपको अभी के टाइम पे 15,000 रुपीज के आसपास का मिल जाएगा और अपनी price के एसाब से काफी बढ़िया motherboard है बात करने RAM के बारे में तो RAM के लिए हमने चूज की है G-Skill की Trident Z Neo 16 GB की 2 DDR4 3600 MHz वाली RAM जो productivity जैसे work के लिए more than sufficient है और अगर हम इस RAM kit की price की बात करें तो G-Skill की ये वाली RAM kit अभी के टाइम पे आपको 12,000 रुपीज से 14,000 रुपीज के बीच में देखने को मिल जाएगी अब बात करेते हैं ग्राफिक काड के बारे में 256-bit की memory interface के साथ आता है अगर हम इसकी memory speed की बात करें तो इस ग्राफिक काड में आपको 16 Gbps तक की memory speed देखने को मिल जाती है बात करें इसकी clock speeds की तो ये ग्राफिक काड आता है 2050 MHz की clock speeds के साथ DAG-Tex 12 Ultimate का support आपको इस ग्राफिक काड में मिल जाता है Vulcan 1.3, OpenGL 4.6 और OpenCL 3.0 का भी support आपको इस ग्राफिक काड में मिल जाता है ये ग्राफिक काड आपका PCI Gen 4 को support करता है अगर हम इसकी power consumption की बात करें तो ये ग्राफिक काड आपका 225W का ग्राफिक काड है सारे codex का support आपको इस ग्राफिक काड मिलता है इंक्लूडिंग AB1 जो काफी बढ़िया बात है और इस GPU की productivity performance भी आपको काफी बढ़िया मिलती है और अब मैं बताता हूँ कि हमने IGP वाले CPU को क्यों चूज किया है हमारा जो CPU है वो भी Intel का है जो IGP के साथ आता है जो हमारा graphic card है वो तो Intel का है ही तो इस combination के साथ आप Intel Deep Link का यूज कर पाऊगे जिसकी वज़ा से वीडियो rendering के टाइम पे आपको performance में काफी बढ़िया boost मिलेगा और जब extra performance मिली दिये तो उसको हाथ से क्यों जाने दे अगर हम इस graphic card की gaming performance की बात करें तो इसकी gaming performance भी आपको काफी बढ़िया मिलेगी आप लगभग सारे game 1080p Ultra या 1440p पे काफी अराम से खिल पाऊगे और वो भी काफी अच्छे FPS के साथ अगर हम इस graphic card की अभी के टाइम पे price भी काफी बढ़िया चल रही है Intel का Arc A350 आपको अभी के टाइम पे 23,000 रुपीज से 25,000 रुपीज के बीच में देखने को मिल जाएगा अब बात करेते हैं storage के बारे में तो SSD के लिए हमने चूज की है WD की Blue SN750 1TB की NVMe SSD जो आती है अफ्टो 3000 Mbps तक की speeds के साथ अगर हम इस SSD की price की बात करें तो यह अभी के टाइम पे आपको 6,000 रुपीज की देखने को मिल जाएगी बात करें hard disk के बारे में तो hard disk के लिए हमने चूज की है Seagat की Veracuda 2TB की 5,400 RPM वाली hard disk और यह hard disk आपको अभी के टाइम पे 45,000 रुपीज की आसपास की मिल जाएगी और बाकी तो storage आपके उपट depend करता है अपने uses के इसाब से आप change भी कर सकते हो अब बात करेते हैं power supply के बारे में तो power supply के लिए हमने चूज की है XPG की Pylon 650B 650W की 80 Plus Bronze Certified Power Supply जो आपको 4700 रुपीज की आसपास की मिल जाएगी और आप चाहो तो Cooler Master, Corsair, Deep Cool, Thermal Tech जैसे ब्रैंड्स के साथ भी जा सकते हो N650W की 80 Plus Bronze Certified Power Supply हमारे PC के लिए सफिशेंट रहेगी अब बात पहते हैं cabinet के बारे में जिसमें आपको 4 120mm के ARGB फैंस मिल जाते हैं फ्रेंट में आपको मेश डिजाइन देखने को मिलता है जिसकी वज़े से इस cabinet का airflow भी आपको काफी बढ़िया मिलेगा अगर हम इस cabinet की प्रैस की बात करें तो गैलेक्स का Revolution 01 आपको अभी के डाइम पे 4500 रुपीज के आसपास का मिल जाएगा तो ये होगे हमारा 10000 रुपीज का वीडियो रेटिंग एं गेमिंग PC बिल्ट कम्प्लीट अब अगर हम इसकी परफोमेंस की बात करें जीप्यू है वो भी आपका इंटल का आर्क जीप्यू है जो प्रोड़क्टिविटी में वैसे ही काफी बढ़िया है तो जाहिड सी बात है इसकी प्रोड़क्टिविटी परफोमेंस आपको अच्छी मिलेगी इस पीसी में आप स्मूधली 4K वीडियो एडिटिंग कर पाओगे अब चाहे आप प्रीमेर प्रो यूज़ करो दाविंची डिजॉल्व यूज़ करो या फिर फिल्मोरा यूज़ करो सब में आपको काफी बढ़िया परफोमेंस मिलेगी तो बस इताईत हाच की तो अगर आपको वीडियो च्छी लगी हो तो यह ज्स वीडियो को लैट करें जैदे हैं चालनों को भी सब्सक्काव करना ना साती हम सब ब्राक हरा को बहुता है Tobimiento सै मैंने बात की हैं, सबके लिंक मैं आपको description में दे दूँगा आप जाके चेक कर सकते हैं अगर आप Amazon से कुछ बाइख करना चाहते हो तो उसका भी एक link आपको description में मिल जाएगा वही से जाके बाइख करना, तो मैं मिलता हूँ अगली विडियो में तिल दे बाइख तिल दे बाइख तिल दे बाइख